कैबिनेट मंत्री सतीश महाना इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, देखा जाए तो पी चिदंबरम को लेकर आज कोर्ट में पेशी भी होनी है और इसी के साथ जो कांग्रेस है वो एक तरफ एकजुट होता हुआ नजर आ रहा है। साफ तौर पर अगर देखें तो प्रियंका गांधी भी चुनावी मैदान में उतर गई, उनका भी यही कहना है कि जो बीजेपी है वो शर्मनाक तरीके से ये सब चीज़ें कर रही है। रणदीप सिंह सुरजेवाला की भी जो बयान है वो भी सामने आ रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस एक साथ तो शुरू से ही खड़ी थी, भ्रष्टाचार के मामले में एक साथ रहे, जब तक इनकी सरकार रही इन्होंने देश को लूटने का काम किया। और लोकतंत्र में जनता के द्वारा जो निर्णय दिया जाता है उससे बड़ा कोई निर्णय नहीं होता।
पी चिदंबरम मामले में साफ तौर पे अगर बीजेपी का पक्ष समझे तो बीजेपी का इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन क्योंकि वहीं अगर हम कांग्रेस का पक्ष समझने की कोशिश करें तो उनका साफ तौर पर कहना है कि ईडी को कठपुतली आप बनाया जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट को कठपुतली बनाया जा रहा है और मामले को मुद्दे से हटका जो है हटाया जा रहा है।
देखिए, ईडी को और उनको कठपुतली जिन लोगों ने बनाया था, जो लोग कहते थे, अगर आज हम इसी बात का ध्यान रखें तो जिस समय आदरणीय नरेंद्र मोदी जी गुजरात के मुख्यमंत्री जी थे, तो उस समय जिस समय सीबीआई और ईडी ने उनको पूछताछ के लिए बुलाया था, तो हमें याद है कि मुख्यमंत्री रहते हुए वो उनके कार्यालय गए थे और घंटों तक उन्होंने पूछताछ करी थी। उस समय तो किसी भी बीजेपी वाले ने नहीं कहा था कि ये राजनीतिक द्वेष कर रहे हैं, क्योंकि मन और आत्मा से पक्के थे, विश्वास इस बात का था कि हमने कुछ गलत नहीं किया, तो किसी भी लो, लोकतंत्र में जो न्याय हमारे को मिलेगा मिलेगा, और वही हुआ। इतना कुछ करने के बाद भी कहीं मन के अंतर्गत भय नहीं हुआ, कोई राजनीतिक कारण नहीं बनाए। तो राजनीतिक कारण अगर नहीं बनाए थे, इसलिए नहीं बनाए थे क्योंकि वो स्वच्छ मन, स्वच्छ छवि के सेवा समर्पित भाव से काम करने वाले व्यक्ति थे। आज इनके मन में चोर है। अगर ये जो आजकल जाके इन्होंने वहाँ कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, अच्छा होता कि परसों जिस समय ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इनकी जमानत, अग्रिम जमानत निरस्त करी थी, उसी समय स्वयं जाकर सरेंडर कर देते तो ये अच्छा होता है। अगर आज किसी भी आरोपी को कहा जाए कि आपने आ, कोई ये अपराध किया है और अपराध करने के बाद आप पुलिस के सामने हाजिर नहीं हो रहे, वो कहेगा जी मैं जब तक कानूनी कार्रवाई, कानूनी सलाह नहीं ले लूँगा जब तक हाजिर नहीं होऊंगा। क्या ये बात दूसरे के ऊपर लागू होगी तब ये उसका समर्थन करेंगे? बहुत बड़े बड़े वकील हैं, इस बात के लिए कानूनी इजाज़त देता है क्या कि जमानत निरस्त हो जाने के बाद कोई आदमी कहेगा आपने मेरी जमानत तो निरस्त कर दी, लेकिन मैं जरा वकीलों से सलाह कर लूँ कि मेरे को क्या करना है, तो क्या ये संभव है क्या? तो ये अपने आप को बचाने के लिए, क्योंकि मैं ये इनको पता है कि इन्होंने अपराध किया, तो ये विभिन्न प्रकार के हथकंडे, राजनीतिक बयानबाजी करके ये बच नहीं सकते। इन्होंने अपराध किया है तो जो एजेंसीज हैं, ऑनरेबल हाई कोर्ट है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है, वो जो भी न्याय होगा वो सबको मानना चाहिए और इनको भी मानना ही पड़ेगा।
शुक्रिया सर R9 TV से खास बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ सतीश महाना, जिनका साफ तौर पर कहना है कि चिदंबरम मामले को लेकर पूरा जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में है, इसे लेकर बीजेपी का कोई लेना देना नहीं है। कैमरा पर्सन रागिब के साथ मैं भावना, R9 TV Delhi.